नमस्कार और आप देख रहे हैं WWE News हिंदी यूट्यूब चैनल तो गाइज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जोन सीना की नई TV सीरीज पीश मेकर को लेकर शाथ ही बात करेंगे रोंडा रावजी कहां पर हैं और क्या अब रोंडा रावजी WWE से पूरी तरह बाहर हो चुकी हैं तो इस वीडियो में हम इनी शब चीजों को लेकर बात करने वाले हैं तो वीडियो होगी काफी इंट्रेस्टिंग इसे अंत तक जरूर देखेगा तो पहले बात कर लेते हैं सीनेशन लेडर जोन सीना को लेकर जैसा कि WWE सुपरिस्टार और मशूर हॉलिवड एक्टर जोन सीना हर साल कई नई फिल्म और टीवी शो करते हैं और इस वक्त भी जोन सीना एक पीश मेकर नामक 2022 को रिलीज होने वाली हैं दरसल पीश मेकर कॉमिक बुक्ष पर आदा रित एक शूपर हीरो की स्टोरी है इस सीरीज में जोन सीना का नाम क्रिश्टोपर इश्मित हैं जिने उनके शूपर हीरो के किरदार में पीश मेकर के नाम से जानना जाता है इस सीरीज में जोन सीना का रोल थोड़ा फणी है एक तरह से देखा जाए तो यहाँ पर एक्षन के साथ साथ शांदर कॉमेडी भी होने वाली है इस सीरीज की प्रोड्यूसर जैम्स गन है और इस टीवी सीरीज को HBO Max पर स्ट्रीम किया जाएगा और इसकी लांचिंग डेट 22 जनवरी 2022 हैं और इने सब प्रोजेक्ट के चलते जोन सीना आप WWE को काफी कम टाइम देपाते हैं तो गाइज अब बात कर लेते हैं बेडेस्ट वूमन ओन दा अर्थ रोंडा रावजी को लेकर जो कि पिछले धाई सालों से WWE में नजर नहीं आई है रोंडा रावजी WWE में आखिरी बार रेसल मेनिया 35 के दोरान नजर आई थी और ओपिशल तोर पर देखा जाए तो रेसल मेनिया 37 यानि अपरेल 2021 के दोरान रोंडा रावजी और WWE का कोंट्रेक्ट शमापत हो चुका है यानि एक तरह से देखा जाए तो रोंडा रावजी अब WWE के साथ किशी भी कोंट्रेक्ट में नहीं है जिसकी वज़ा यह है कि रोंडा रावजी अपनी फेमेली को फस्ट प्रायोरिटी के तोर पर रखना चाती है और उन्होंने माप बनने के लिए WWE से लंबा ब्रेक लिया था और पिछले ही दिनों में उन्होंने एक बेबी गल को जनम दिया लेकिन अब बड़ा सवाल यह है कि क्या रोंडा रावजी आने वाले समय में WWE में आएंगी या नहीं तो इसका जवाब है रोंडा रावजी हमें जल्दी WWE में देखने को मिलेंगी WWE के पास अगले रेसल मैने के लिए रोंडा रावजी को लेकर काफी शानदार प्लांस है और इसी के चलते हमें आने वाले कुछ महिनों में रोंडा रावजी WWE में वापसी करती हुई नजर आएंगी तो गाइस क्या हैं आपके ख्याल कमेंट करके ज़रूर बताइएगा अगर वीडियो फ़संद आई हुँ तो इसे कर दीजिएगा लाइक और शेयर जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में धन्यवाल